मुझे फिल्म बहुत पसंद है मुगलियाजम अच्छा ड्रामा है अच्छी कहानी है लेकिन जो दिखाया गया है उसका सचाई से कोई लेना देना दूर दूर तक नहीं है हमारी problem ये है कि उस generation से लेकर आज तक जो हमें परदे पे दिखा दिया गया हमने इसको सच मान लिया हमने कभी इतिहास के पन्ने पलटने कोशिश नहीं की हमने the great mughal मान लिया और ये नहीं सोचा कि जिसको हम the great mughal कह रहे हैं ये वही आदमी है जो आगरा के किले के सामने मीन करते हैं कि ये बड़ी शाश्वत प्रेम कथा है जोधा अकबर वो तीसरी पत्नी थी अगर यहां भी बात रुक जाती है तो हम मान लेते कि चलो अच्छी love story थी तीसरी पत्नी के साथ अकबर ने जिंदगी भर शादी का पवित्र बंधन निभा दिया जोधा बाई के बाद और 21 जून 1576 को पूरा मालवा उजार देते हैं बाश बहादुर को मार देते हैं राणी रूप मती खुदकुशी कर लेती हैं क्योंकि राणी रूप मती के रूप का उवर्लन सुनके ये आदमी पागल हो गया था अकबर के बारे में ये सुनते रहते हैं कि भेश बदल के भूमते थे वो शिकार करने के लिए घूमते थे कि किसका शिकार करें और ऐसा ही एक दिन था इतहासकारों ने लिखा है जब अकबर रात के वक्त भेश पदल के घूम रहे थे और एक जगे नुकड नाटक चल रहा था तो उस नुकड नाटक में जो कलाकार था वो राणी रूपमती की सुंदरता का उनाडन कर रहा था कि कैसे दुनिया में राणी रूपमती से ज़्यादा सुंदर कोई और नहीं है अकबर उस समूह में जो वो नाटक देख रहा था वहां खड़े हो गए और सुनते रहे बहुत दीर तक और उनके दिमाव में इस तरह राणी की खुबसूरती का नशा चाया कि उन्होंने अगले दिन अपनी फौजों को जो उनके सौतेले भाई थे जो उनकी दाई के पेट से पैदा हुए थे सौतेला तो नहीं पर भाई मानते थे उनको उनको आदेश दिया कि तुम जाओ और राणी रूपमती को उठा के लाओ गीत का लिट्रेचर का अदब का गढ़ था जहां कोई बुराई ही नहीं थी मैं यह कह दूँ अगर एक जो परफेक्ट स्टेट होता है परफेक्ट और में स्टेट होता है मालवा ऐसी जगे थी अकबरी फौजों ने सब बरबाद कर दिया ये जोधा बाई से शादी के तक तीबन 14 साल बात की घटना है तो अकबर तो कहीं रुका ही नहीं जब तक जिया अपनी हवस अपनी वासना का पुजारी बना रहा आप उसे मेरा हीरो ना बताएं आपने आज तक बताया मैंने आज तक मान लिया आप मैं नहीं मानूंगा अब मैं जाग चुका हूं और मेरे तोगलग को छे महीने बंदी बना के रखा यह चेप्टर में कहा है कौन सी टेξ-बॉकult में यह पाठ है हमें क्यों नहीं बताया गया कि महराना कुम्भा ने छिलजी को महीनों कायद मे EN्हक्ति हमें क्यों नहीं बताया गया कि तो भारत की सल्टनत ने डिल्ली सल्टनत थी यानि कुल मिलाकर दिल्ली के एरदगर दिराज करते थे अगर आप महरास्ट्रा की तरफ देखें तो छत्रपति शिवा जी महरास का डंका बज़ना था उनकी तलवारों के आगे किसी की मजाल नीदी आके खड़ा हो जाएं अगर किसी सल्टनत और कौन सा मुगल सामराज्ये जब हम एक वर्ड उस करते हैं ना दा मुगल आफ म्यूजेग दा मुगल आफ देस दा मुगल आफ बिजनेस पहली बात तो ये सोच बदल दीजे क्योंकि ये सिर्फ भगोडे थे और ये बाद में लुटे रे थे इनके तीसरी क दी है वो इस देश ने दी है और हमारी नपुनसक्ता ने दी है क्योंकि हम चुपचाप सुन गए और सहे गए